नमस्कार, मैं अर्चना पटारे Mausam Darpan में आपका स्वागत करती हूँ। चलिए जानते हैं महाराष्ट्र में आज कैसा रहेगा मौसम। इस समय राज्य में भारी बारिश हो रही है। इस बारिश से कई जगहों पर कृषि फसलों को नुकसान पहुंचा है। हालांकि बारिश की यह वापसी पंद्रह अक्टूबर तक होने की संभावना है। उसके बाद वरिष्ठ मौसम वैज्ञानिक मानिकराव खुले ने कहा है कि पंद्रह अक्टूबर से राज्य में सूखे की संभावना है। उन्होंने ये भी कहा है कि बादल छाए रहने पर भी राज्य को खुलापन महसूस होगा। कल से मानसून की वापसी की प्रक्रिया को मिलेगी रफ्तार। मौसम विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार गोंदिया, गढ़चिरौली, चंद्रपुर, नांदेड़, लातूर, सोलापुर, सांगली, कोल्हापुर और सिंधुदुर्ग जिलों में बारिश की तीव्रता बढ़ने की संभावना है। पिछले दो से तीन दिनों से बारिश हो रही है। पंद्रह अक्टूबर को भी राज्य में बादल छाए रहने की संभावना जताई गई थी और वैसे ही आज बादल छाए रहे हैं, लेकिन पूरे महाराष्ट्र में मौसम साफ रहेगा। मानिकराव खुले ने जानकारी दी है कि कई कई छिटपुट बारिश की भी संभावना है। बीस से चौबीस अक्टूबर तक दिवाली पर्व के दौरान प्रदेश में हल्की बारिश की संभावना है। रबी सीजन के आखिरी दौर में मामूली बारिश होगी। हालांकि कल से राज्य में वापसी की प्रक्रिया को गति दी जाएगी, इससे राज्य में बारिश की कमी होगी। बारिश की वापसी ने राज्य में कोहराम मचा दिया है। कई राज्यों में भारी बारिश हो रही है। नदियां और नाले उफान पर हैं। कुछ जगहों पर जनजीवन भी अस्त व्यस्त हो गया है। साथ ही इस बारिश से कृषि फसलों को भी काफ़ी नुकसान हुआ है। इस बीच मुंबई और ठाणे इलाके में भारी बारिश हुई। वहीं बीड़, कोल्हापुर, धुले, पालघर, लातूर, सांग, सांगली, सोलापुर, अहमदनगर, पुणे जिलों में भी बारिश हुई। मौसम विभाग ने आज भी राज्य में बारिश की संभावना जताई। कोकण सहित पश्चिम महाराष्ट्र और विदर्भ में आज बारिश का येलो अलर्ट दिया गया है, लेकिन बारिश की इस वापसी से किसानों को भारी नुकसान हो रहा है। इस बारिश से कृषि फसलों को नुकसान होने पर कटी हुई फसलों को भी भारी नुकसान हुआ है। इनमें सोयाबीन, कपास और सब्जियों की फसलें शामिल हैं। वहीं बारिश की इस वापसी से दाख की बारियां भी बुरी तरह प्रभावित हुई है। आज भी राज्य में बारिश की भविष्यवाणी की गई है। कोकण के साथ पश्चिम महाराष्ट्र और विदर्भ में बारिश की संभावना है। वहीं अहमदनगर जिले में भी बारिश को लेकर येलो अलर्ट दिया गया है। वहीं भारत मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार बाकी राज्यों की बात करें तो दक्षिण पश्चिम मानसून उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और गुजरात के शेष हिस्सों से और मध्य प्रदेश के अधिकांश हिस्सों और Bihar, jharkhand, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों से वापस आ गए हैं। IMD के मुताबिक अगले पाँच दिनों के दौरान दक्षिण प्रायद्वीपीय भारत में बारिश जारी रहने की संभावना। IMD ने दक्षिणी राज्यों में भारी वर्षा की भविष्यवाणी की है, जिसमें शामिल है तमिलनाडु और कर्नाटक के कुछ हिस्से। अगले चार से पाँच दिनों के दौरान तमिलनाडु, पुदुचेरी, कराईकल और केरल माहे में काफ़ी व्यापक और हल्की से मध्यम वर्षा की भविष्यवाणी की गई है। बारिश के साथ बिजली गिरने की भी संभावना जताई गई है। वहीं अठारह अक्टूबर को लक्षद्वीप में भी ऐसा ही मौसम रहने की संभावना है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में भी हल्की से मध्यम बारिश की संभावना जताई गई है। IMD ने उत्तर पश्चिम और मध्य भारत के अधिकांश हिस्सों में शुष्क मौसम की भविष्यवाणी की है। खबर में फिलहाल इतना ही। इसी के साथ देखते रहे Mausam Darpan. चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।